नमस्कार दोस्तों, अगर आप pf के मेंबर हैं, आप अपना pf का फॉर्म भरने गए, जब आपने ऑनलाइन सर्विस पे जाके क्लेम्स पे टच किया तो आपके पास कुछ इस तरह का एरर मैसेज आ रहा है। क्या है ये एरर मैसेज और कैसे आपको इसे सॉल्व करना है, मैं आपको प्रैक्टिकली यहाँ पे समझाने वाला हूँ। उससे पहले नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम सागर है, मैं एक PF कंसल्टेंट हूँ। मैं इस चैनल पे आपको pf की प्रैक्टिकल जानकारियाँ देता हूँ। अगर आपको कोई भी जानकारी चाहिए pf की, ये चैनल बेस्ट है, आप इसमें से अपनी जानकारी ढूंढ के निकाल सकते हैं। अगर आपको पर्सनल कंसल्टेशन चाहिए हो वो भी मैं प्रोवाइड करता हूँ। दोनों ही ऑप्शंस आपके लिए अवेलेबल हैं, फ्री रिसोर्सेज भी है और आपके पास पेड कंसल्टेशंस भी है। तो मैं अभी जो आपको बता रहा हूँ ये एक एरर है। एरर क्या कहता है? एरर कह रहा है कि जो आपका क्लेम आप अगर भरना चाह रहे हो तो वहाँ पे आपका बैंक अपडेट नहीं है। काइंडली आप बैंक अपडेट कीजिए थ्रू योर एम्प्लॉयर। एम्प्लॉयर के थ्रू आप अपना बैंक अपडेट करवाइए, उसके बाद ही आप ऑनलाइन pf विड्रॉल की फैसिलिटी ले सकते हैं। तो आप अगर बाहर चलेंगे, होम पे जाएंगे, तो होम पे आपको प्रोफाइल टच करने पे नज़र आएगा कि यहाँ पे फ़िलहाल बैंक नॉट अवेलेबल है। तो बैंक अगर नॉट अवेलेबल है तो आपका pf का अमाउंट कौन से Bank Account में आएगा? तो इसी लॉजिक को समझते हुए pf ऑफिस ने कहा है कि अगर आप ऑनलाइन सर्विस पे जाके क्लेम लगाने की कोशिश कर रहे हैं तो पहले आप अपना बैंक अपडेट कर लीजिए। और ये बैंक अपडेट कैसे करना है, क्या हमें अपने एम्प्लॉयर को बोलना है कि आप बैंक अपडेट कर दीजिए? नहीं, एम्प्लॉयर अपने पार्ट पे बैंक अपडेट नहीं कर सकता। आपको अपने pf account से ही रिक्वेस्ट रेज करनी है, वो रिक्वेस्ट आपके बैंक के पास जाएगी तभी वो उसे अप्रूव कर सकता है। मैं आपको सारा प्रोसेस दिखाऊंगा, आप देखिएगा ध्यान से। मैनेज में जाना है, केवाईसी में जाना है। जब आप केवाईसी में आ गए, आपके पास Bank Account लगाने का ऑप्शन आ गया। यहाँ पे आप देखेंगे तो आपके पास यहाँ पे अकाउंट नंबर मेंशन करना है आपको, ठीक है। उसके बाद अकाउंट नंबर जब आपका मेंशन हो जाए फिर आप क्या करेंगे, फिर आप यहाँ पे आईएफएससी कोड मेंशन करेंगे। मान लीजिए मैं यहाँ पे फॉर एग्जांपल कुछ भी आईएफएससी कोड मेंशन कर रहा हूँ, तो यहाँ आईएफएससी कोड मेंशन करके यहाँ पे ओके करना है। ओके करके आपके पास यहाँ पे इस तरह से वेरीफाई करने का एक ऑप्शन आएगा। वेरीफाई करने का जब आपके पास ऑप्शन आ जाए फिर आप यहाँ पे आधार ओटीपी के थ्रू इस रिक्वेस्ट को सबमिट कर देंगे। ये रिक्वेस्ट चली जाएगी कहाँ पे, ये रिक्वेस्ट चली जाएगी फर्स्ट ऑफ ऑल आपके बैंक के सेंट्रल सर्वर पे जाएगी। बैंक का सेंट्रल सर्वर ये डिसाइड करेगा कि जो आपके uan के अंदर नाम है उसकी नाम की स्पेलिंग आपके pf के रिकॉर्ड से मैच कर रही है कि नहीं कर रही है। मतलब जो आपके uan में मान लीजिए आपका नाम है एबीसी, ठीक है, एबीसी और सरनेम है एक्सवाईजी, ठीक है, तो ऐसा ही नाम आपके बैंक में भी होना चाहिए। एग्जैक्टली एग्जैक्टली एबीसी होना चाहिए, स्पेस होना चाहिए, एक्सवाईजेड स्पेस के बाद लिखा होना चाहिए। अगर ऐसा नहीं होगा तो आपकी रिक्वेस्ट जो है वो बैंक के सिस्टम से ही रिजेक्ट कर दी जाएगी, वो आगे जाएगी नहीं एम्प्लॉयर के पास। जब आपकी रिक्वेस्ट बैंक की तरफ से अप्रूव हो जाती है by confirming your name, your account number and your IFSC code, जब ये तीन चीज़ें वेरीफाई हो जाती हैं उसके बाद ये रिक्वेस्ट चली जाती है to the employer. Employer के पास जब रिक्वेस्ट चली जाती है तो एम्प्लॉयर को अपने डिजिटल सिग्नेचर से इसको अप्रूव करना होता है। इस पर्सन ने, जिस पर्सन का अभी मैं आपको अकाउंट दिखा रहा हूँ, इन्होंने ऑलरेडी रिक्वेस्ट लगाई है, जो कि रिक्वेस्ट अभी pending with employer for digital signature लिखा हुआ है। तो ये रिक्वेस्ट अभी एम्प्लॉयर के पास चली गई है। एम्प्लॉयर को इसे करने में कुछ भी एक्स्ट्रा कोई कॉस्ट नहीं लग रही है, बस एम्प्लॉयर को अपना डीएससी लगाना है और उसे अप्रूव कर देना है। सपोज आपसे कोई मिस्टेक हो जाती है तो आप यहाँ डिलीट का ऑप्शन है, आप इसे डिलीट करके अपनी फ्रेश रिक्वेस्ट लगा सकते हैं। बहुत सारे डाउट्स आते हैं, क्या हम इसमें किसी और का Bank Account लगा सकते हैं? नहीं। क्या आपका सैलरी अकाउंट होना ही मैंडेटरी है? बिल्कुल नहीं। क्या आपके पास डिजिटल अकाउंट है वो आप लगा सकते हैं? नहीं लगाना है। आपको अपना लेजिटिमेट अपना जो गवर्नमेंट बैंक हो या प्राइवेट बैंक हो, जिसकी आपके पास बैंक की पासबुक हो या बैंक का चेक हो with name printed on it, वही आपको बैंक अपडेट करना है। अब मैं आपको ये दिखा रहा हूँ कि एम्प्लॉयर पोर्टल पे ये किस तरह से नज़र आएगा। सो मैं यहाँ पे एम्प्लॉयर पोर्टल पे लॉगिन कर चुका हूँ। यहाँ पे मैं आपको मेंबर पे ले चल रहा हूँ और मेंबर पे आप देखेंगे KYC seeded by member. जब आप अपनी केवाईसी की रिक्वेस्ट लगाएंगे तो वो रिक्वेस्ट एम्प्लॉयर के पास कुछ यहाँ पे इस जगह पे जाएगी जो पेंडिंग के अंदर शो कर रहा होगा। तो यहाँ आपका uan नंबर, यहाँ आपका नाम और यहाँ आपका मान लो अकाउंट नंबर आप लगा रहे हो, IFSC code, bank account number, और इस पे आपका क्या आएगा कि आप एक्सेप्ट करते हो या रिजेक्ट करते हो। इस तरह से आपकी रिक्वेस्ट चली जाएगी और जैसे ही एम्प्लॉयर उसे डीएससी से अप्रूव कर देगा फिर वो आपका अपडेट हो जाएगा। एक बार आपने अपडेट कर लिया, चाहे आप एम्प्लॉयमेंट बाद में बदल रहे हैं तो भी आपको नया बैंक लगाने की ज़रूरत नहीं है। तो मैं आपको जो कह रहा हूँ ये 100% प्रैक्टिकल है, 100% मैं खुद कर रहा हूँ। मेरे पास ये काम जो है आया है, मेरे को कहा गया कि मेरे को ये काम आप करवा के दीजिए, मैं इनसे एज ए फीस चार्ज कर रहा हूँ। वही चीज़ मैं आपको यूट्यूब पे एजुकेट कर रहा हूँ, साथ में ही मैं क्लासेस के थ्रू भी ये एजुकेट करता हूँ। मेरा मोटिव है कि pf की सही जानकारी बहुत कम लोगों को है, इसलिए मैं यूट्यूब पे फ्री ऑफ कॉस्ट भी एजुकेट करता हूँ और अगर मेरे से पर्सनल कंसल्टेशन चाहिए हो वो भी अवेलेबल है। साथ में ही मेरे को 1 लाख लोगों को PF कंसल्टेंट बनाना है, उसके लिए मैं कोर्सेज भी बना रखे हैं जहाँ पे आपको पर्सनल मेंटरशिप मिलती है, पर्सनल गाइडेंस मिलता है। तो आपके पास सभी ऑप्शंस मैंने बता दिए हैं, आपको जैसा भी सही लगे आप कर सकते हैं। आप चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट करना ना भूलें। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।